नमस्कार प्यारे बच्चों, तो आइए आज हम शुरू करते हैं कक्षा-6 का गणित का workbook का अध्याय नंबर 1 2 3, जो पहला दूसरा तीसरा लेसन है संख्याएँ। तो इसके जो मैंने तीन पार्ट पहले वीडियो बना दिए हैं, आज हम पार्ट 4 यानी Part-4 शुरू करेंगे। यह Part-4, तो यह वीडियो जो हम हैं 12 नंबर पेज से शुरू कर रहे हैं। 12 जो 11 नंबर पेज तक है वो पार्ट 1 2 3 में अलग-अलग वीडियो बना दी हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर है, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों मित्रों में शेयर भी ज़रूर करें। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, अच्छा मुझे तो मुझे इस क्रम में इन प्रश्नों को हल करना है। Bracket of division multiplication addition subtraction. तो प्यारे बच्चों आपको इसका मतलब थोड़ा सा बता दें, बोर्ड मास में क्या होता है। सबसे पहले हमने जो ब्रैकेट होती हैं उनको हल करना होता है, बड़ी छोटी जहाँ ये, ये वाली ब्रैकेट होती है जो इसको हल करना होता है। इसके बाद ऑफ का साइन होता है यानी क का साइन, उसको हल करना होता है। क के बाद हमें डिवीज़न यानी भाग वाली जो संख्याएँ होती हैं उनको भाग करना होता है। उसके बाद हमने मल्टीप्लाई करना होता है और लास्ट सेकंड लास्ट में हमने एडिशन करना होता है, जो संख्याएँ जुड़ रही हों उनको जोड़ना होता है। और अंत में सब्ट्रैक्शन यानी बिल्कुल लास्ट में हमने घटाओ करनी है जिनकी घटाओ हो रही है। तो आइए शुरू करते हैं 7 नंबर सम। यहाँ पर हमें लिखा हुआ है मिलान कीजिए। तो यहाँ पर अ में लिखा है कॉलम अ और कॉलम ब, 48 जोड़ छः प्लस तीन। तो पहले हम छः डिवाइड तीन है सॉरी, तो पहले हम 48 को ऐसे ही लिखेंगे और 6 को 3 के साथ डिवाइड करेंगे तो 3 दूना छः दो आ जाएगा और इनको जोड़ेंगे तो ये 50 आ जाएगा। इस तरह अगला जो सम है उसमें हमने क्या करना है, सात गुना तीन, सॉरी सात प्लस तीन गुना चार। तो पहले हमने गुना करनी है 3 और 4 की, तो ये चार तीन बारह हो जाएगा और 7 को इसमें जोड़ देंगे तो बारह प्लस सात प्लस बारह उन्नीस आ जाएगा। फिर तीसरे पार्ट में हमने 800 माइनस जो है दस गुना सत्तर प्लस ये चार सौ भाग चार गुना माइनस तीन गुना साठ। तो पहले हम 800 को ऐसे ही लिखेंगे जैसे मैंने यहाँ लिखा है, फिर 7 के साथ दस, सत्तर को 10 के साथ गुना करेंगे तो ये 700 आ जाएगा। 400 को 4 के साथ हमने डिवाइड करना है तो ये 100 आ जाएगा और 60 को फिर 3 के साथ गुना कर देंगे तो 180 आ जाएगा। यानी पहले मैंने डिवाइड और गुना को हल कर लिया है। अब 800 में अगर हम देखें 800 प्लस का है एक और एक 100 प्लस का है, इन दोनों को अगर हम जोड़ देंगे तो ये 900 हो जाएगा जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है। और 700 और 180 दोनों माइनस के हैं, तो भी ये भी जुड़ जाएंगे तो ये 880 हो जाएगा। अब 900 में से 880 को माइनस करेंगे तो 20 आ जाएगा, जो मैंने यहाँ पर लिख दिया है इसके थर्ड पार्ट में। अब हम चार नंबर पार्ट पर चलते हैं, 25 भाग पाँच प्लस तीस माइनस पैंतीस। पहले हम 25 को पाँच से भाग करेंगे तो पाँचों पाँच पच्चीस, ये पाँच आ जाएगा। तीस और पैंतीस को एक बार ऐसे ही लिख लेना है। अब अगर हम देखें पाँच और तीस प्लस के हैं तो दोनों को हम जोड़ेंगे तो पैंतीस हो जाएगा और पैंतीस में से पैंतीस अब हम माइनस कर देंगे तो जीरो आ जाएगा, जो मैंने यहाँ पर जीरो लिख दिया है। इस तरह आपने चार ये सम करने हैं। चार के बाद पाँच नंबर सम है, यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है सात प्लस आठ माइनस तीन। तो अब ब्रैकेट में है आठ माइनस तीन, तो पहले हम ब्रैकेट को हल करेंगे। आठ में से तीन माइनस करेंगे तो पाँच आ जाएगा, सात प्लस पाँच बारह हो जाएगा। इस तरह छः नंबर सम है अठारह ब्रैकेट में तीन प्लस पाँच, तो पहले हम पाँच और तीन को जोड़ेंगे तो ये आठ हो जाएगा। अठारह में से इसको माइनस करेंगे तो ये हमारे पास दस आ जाएगा, ये मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अगला है सताई माइनस छः, ब्रैकेट में है डिवाइड तीन, तो सताई में से छः को माइनस करेंगे तो इक्कीस आ जाएगा, इक्कीस को तीन के साथ डिवाइड करेंगे तो सात आ जाएगा। इस तरह इसके बाद अगला जो सम है अड़तालीस जो है डिवाइड ब्रैकेट में है सोलह माइनस ब्रैकेट में है चार प्लस चार। तो ये जो सबसे पहले हमने यहाँ पर ये चार और चार के ऊपर जो एक लाइन लगी है इसका मतलब ब्रैकेट होता है, यानी ये इस तरह से होगा सोलह माइनस ब्रैकेट में है चार प्लस चार। तो अब इनको हम सॉल्व करेंगे तो ये सोलह माइनस चार और चार जुड़कर आठ हो जाएगा। सोलह में से चार को आठ को हम माइनस करेंगे तो आठ आ जाएगा। तो इस तरह ये मैंने यहाँ पर अड़तालीस को ऐसे लिख के डिवाइड में आठ लिख दिया है। अड़तालीस को आठ के साथ डिवाइड करेंगे तो ये छः आ जाएगा, जो मैंने छः यहाँ पर लिख दिया है। दोबारा से दिखाता हूँ आपको, ये मैंने यहाँ छः लिख दिया है। अगला सम है पाँच ब्रैकेट प्लस ब्रैकेट में बीस माइनस तीन ब्रैकेट फिर छोटी उससे बड़ी उससे छोटी ब्रैकेट है छः ब्रैकेट में तीन माइनस एक प्लस एक। तो इस ब्रैकेट में हम सबसे पहले यहाँ पर ये जो छोटी ब्रैकेट है तीन माइनस एक इसको हल करेंगे। तो तीन माइनस एक करेंगे तो ये हमारे पास दो आ जाएगा और दो को हम छः के साथ गुणा कर देंगे तो ये छः दूनी बारह हो जाएगा। इधर प्लस में एक है तो इसको हम जोड़ देंगे तो ये तेरह आ जाएगा। यानी हमारे पास अगर हम यहाँ से देखें तो ये हमारे पास जो बच गया है पाँच माइनस बीस ब्रैकेट में तीन और माइनस ये तेरह जो इधर बच गया है, तो ये हमारे पास इतना बच गया है। एक मिनट मैं आपको दोबारा से लिख कर दिखाता हूँ। तो ये देखिए, तो ये हमारे पास पाँच जो बच गया है प्लस ब्रैकेट में बीस माइनस तीन, तो इसको मैंने हल किया जैसे बताया, तीन में से एक गया दो, दो को छः के साथ गुना किया तो छः दूनी बारह और एक जोड़ा तो ये तेरह आ गया माइनस का। तो ये जो है यहाँ पर बड़ी ब्रैकेट बच गई है, छोटी लगा दी मैंने। तो अब इसको हम हल करेंगे तो ये तेरह और तीन जो है माइनस के जुड़कर सोलह हो जाएँगे और सोलह को हम बीस में से माइनस कर देंगे तो बीस माइनस जो है हमारे पास सोलह हो जाएगा तो ये हमारे पास चार आ जाएगा माइनस करके पाँच और इस चार को जोड़ देंगे बीस माइनस तो ये नौ आ जाएगा। तो यहाँ मैंने इस तरह नौ लिख दिया है। इसके बाद जो अगला सम है, इसको भी हमने यहाँ सतारह दस नंबर सम ब्रैकेट में तेरह तैंतीस डिवाइड चौंतीस माइनस तेईस तो पहले हम चौंतीस में से तेईस को माइनस करेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। अब ग्यारह को तैंतीस से हमने डिवाइड कर देना है तो ये तीन आ जाएगा और सतारह के साथ हम इसको गुना कर देंगे तो सतारह तिया इक्यावन तो ये इक्यावन आ गया है। इस तरह आपने ये जो सारे दस के दस सम हैं, ये आपने सॉल्व करने हैं। और इनके बाद प्यारे बच्चों, जैसे इसका पचास आया है एक नंबर का तो एक को मैंने पचास के साथ इस तरह मिला देना है। मैंने यहाँ पर इनके आंसर लिख दिए हैं। इसके बाद जैसे उन्नीस है तो उन्नीस को यहाँ तीन नंबर के साथ मिला देना है। इसका उत्तर बीस है तो बीस यहाँ पर आ रहा है। इस तरह अगला जो ज़ीरो आया है तो ज़ीरो जो लास्ट में मैंने यहाँ चार नंबर लिख दिया इसके सामने। इसके बाद बारह आया है तो बारह ये पाँच नंबर पर मैंने इसका उत्तर लिख दिया इसके सामने। इस तरह आप इसके उत्तर सामने लिख दे तो मिलाने की भी ज़रूरत नहीं। अगर आपने मिलाना है तो मिला दीजिए, जैसे सात और छः है यहाँ पर, और इसी तरह नौ ये रहा, नौ नंबर पर ही है, इक्यावन जो है यहाँ पर जो सबसे ऊपर है हमारे पास ये इक्यावन है। तो इस तरह आपने इनको बारी बारी सभी को मिला देना है। ये छः नंबर का दस रह गया, इसको यहाँ इस तरह आपने इनको इनके सामने जो उत्तर लिखे हुए हैं उनके साथ आपने मिला देना है। आइए अब नेक्स्ट आगे देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है, क्या तुम इसमें लगे कोष्टकों के क्रम को ठीक प्रश्न कर प्रश्न हल कर सकते हो? तो यहाँ पर लिखा है सतारह डिवाइड ब्रैकेट में पाँच बटा दो गुना छोटी ब्रैकेट आठ माइनस बटा तीन माइनस पाँच बटा दो। तो हमने सबसे पहले जो अंदर वाली ये छोटी ब्रैकेट है इसको एलसीएम लेकर सॉल्व करना है। तो ये आ जाएगा चालीस माइनस छः बटा पंद्रह, इसको माइनस करेंगे तो चौंतीस बटा पंद्रह आ गया और ये पाँच बटा दो साथ में लिख लिया, यहाँ सतारह लिख लिया ऐसे ही। तो अब इसको हम जब काटेंगे तो ये हमारा जो काट कर है पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, दो एकम दो, सतारह दूनी चौंतीस, तो ये सतारह बटा तीन आ जाएगा। अब सतारह बटा तीन को हमने डिवाइड करना है तो ये जो साइन है गुना का हो जाएगा और तीन बटा सात हो जाएगा, उल्ट कर सतारह के साथ सतारह कट जाएगा और तीन आंसर आ जाएगा। तो इस तरह हम इसको हल कर सकते हैं। इसी तरह अगले पेज पर तेरह नंबर पर प्रश्न आठ है, निम्नलिखित सवालों को हल कीजिए और उनके नीचे हल नीचे दी गई वर्ग पहेली में भरिए। तो हमने यहाँ पर एक वर्ग पहेली दी हुई है हमें, इसमें हमने इनको हल करना है। जैसे सात गुना तीन चार प्लस छः। तो ये हमने यहाँ पर डिवाइड कर दिया है, जैसे सात या इक्कीस और ये जो है चार जो है, इस पहले हमने गुना को हल किया, जैसे सात या इक्कीस माइनस चार प्लस छः। अब छः और चार प्लस के हैं, इक्कीस और छः सॉरी प्लस के हैं, इनको जोड़ा तो ये सत्ताईस हो गया और सत्ताईस में से चार को माइनस कर दिया तो ये तेईस आ गया। इस तरह आगे जो है इन्होंने जो लिखे हैं यहाँ पर, मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ, थोड़ा सा कलर डार्क कर लीजिए। पंद्रह माइनस तेरह, पहले हम ये नीचे वाले करते हैं बाएं से दाएं और ये वाले करते हैं पहले। यहाँ पर लिखा पंद्रह ब्रैकेट में पाँच माइनस दो, अब पाँच में से दो को पहले माइनस करेंगे तो तीन आएगा और तीन तीन को पन, तेरह के साथ गुना करेंगे, सॉरी पंद्रह नहीं तीन के साथ गुना करेंगे तो तेरह तिया उनतालीस आ जाएगा। इस तरह अगला जो सम है इसमें चालीस गुना दस प्लस पाँच प्लस चौंतीस, तो पहले हम चालीस और दस को जो है, सॉरी पहले हम चालीस ये लिखा हुआ है दूसरे नंबर पे, यहाँ पर जो है चालीस के बाद दस डिवाइड पाँच लिखा है, तो दस को पहले हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो दो आ जाएगा गुना, चालीस को दो के साथ गुना कर देंगे तो ये चालीस दूना अस्सी आ जाएगा और अस्सी में ये जो चौंतीस हैं ये प्लस के हैं तो इनको हमने जोड़ देना है तो ये एक सौ चौदह आ जाएगा। इस तरह अगला जो सम है इसमें एक सौ तीस प्लस अठाई माइनस दस, तो पहले अठाई एक अठाई में से दस को माइनस करेंगे तो अठारह आएगा और इसको एक सौ तीस में जोड़ देंगे अठारह को तो ये एक सौ अड़तालीस आ जाएगा। इस तरह जो अगला सम है इसमें यहाँ पर लिखा है सोलह ब्रैकेट माइनस तीन प्लस आठ माइनस दो माइनस आठ, तो अगर हम माइनस वाली संख्याएँ देखें तो माइनस तीन माइनस दो और आठ इनको अगर जोड़ेंगे तो ये माइनस के तेरह हो जाएंगे। और दूसरी ओर सोलह और आठ जो हैं यहाँ पर दोबारा से देखिए, जो सोलह और आठ हैं ये प्लस के हैं, इनको जोड़ेंगे तो ये चौबीस आ जाएगा और तीन दो और आठ को जोड़कर माइनस तेरह आया तो इसको माइनस करेंगे तो ये ग्यारह आ जाएगा। इस तरह जो दूसरी साइड है ऊपर से नीचे वाले अगर हम देखें तो ये सात प्लस नौ है ब्रैकेट के अंदर, इसको जोड़ेंगे तो सोलह हो गया, सैंतीस और माइनस छियानवे को ऐसे ही लिख लिया। अब हमने सोलह के साथ छियानवे को डिवाइड किया तो सोलह से के छियानवे आ गया और सैंतीस में से छः माइनस कर दिया तो इकतीस आ गया। इस तरह नीचे जो सेकंड पार्ट है छत्तीस माइनस छः डिवाइड तीन, तो छः को तीन के साथ डिवाइड किया तो दो आ गया और छत्तीस में से दो को माइनस किया तो चौंतीस आ गया। अब अगली जो अगले में हमें पाँच नंबर पर लिखा है एक सौ बीस माइनस ब्रैकेट में चार माइनस तीन प्लस एक, तो चार और एक प्लस के हैं ये जुड़कर पाँच हो जाएंगे और पाँच में से तीन माइनस करेंगे तो ये माइनस दो आ गया, क्योंकि बाहर माइनस है तो ब्रैकेट खोलेंगे तो ये माइनस हो गया, एक सौ बीस में से माइनस दो करेंगे तो एक सौ अठारह आ गया। इसके बाद जो छः नंबर है यहाँ पर लिखा हुआ सतारह ब्रैकेट में तैतीस डिवाइड चौंतीस माइनस तेईस तो पहले ब्रैकेट वाला चौंतीस माइनस तेईस हल करेंगे तो ग्यारह आ जाएगा, तैंतीस के साथ इसको डिवाइड करेंगे ब्रैकेट में तो ये ग्यारह तिया तैंतीस तीन आ जाएगा और सतारह के साथ इसको गुना करेंगे तो सतारह तिया इक्यावन आ जाएगा। इस तरह अगला जो दो सौ ब्रैकेट में दो बीस प्लस ब्रैकेट में सतावन, फिर छोटी ब्रैकेट है माइनस चौंतीस माइनस सोलह तो पहले हम सबसे छोटी अंदर वाली ब्रैकेट हल करेंगे तो ये चौंतीस में से सोलह को माइनस करेंगे तो अठारह आ जाएगा। फिर ये जो सतावन है इसको और बीस को हमने एक ब्रैकेट में इकट्ठा कर दिया। तो अब इसके बाद हम अगर इसको देखें तो ये जो है सतावन और बीस दोनों प्लस के हैं, जुड़ जाएंगे तो सतहत्तर हो जाएंगे। सतहत्तर में से अठारह माइनस करेंगे तो ये फिफ्टी नाइन आ जाएगा और दो सौ में से इसको माइनस करेंगे तो ये एक सौ इकतालीस आ जाएगा। इस तरह अगला नौ नंबर है जो अड़सठ ब्रैकेट में माइनस पच ब्रैकेट में पचपन माइनस उनतीस है तो माइनस करेंगे इन दोनों को तो माइनस छब्बीस आ जाएगा। अड़सठ में से छब्बीस को माइनस करेंगे तो ये बयालीस आ जाएगा। तो इस तरह ये जो पूरी आपने जो वर्ग पहेली के ये आंसर है यहाँ पर सॉल्व करके लिख लेने हैं और इसके बाद इनको इस कॉलम में भरना है। मैं जैसे आपको बता देता हूँ, यहाँ से अगर आप देखें एक नंबर में दो आया है तो एक नंबर तेईस को हमने लिखना है तो यहाँ पर हमने कैसे लिखना है, बाएं से दाएं, तो बाएं से दाएं यानी इस तरफ हम चलेंगे तो तेईस को लिखना है तो एक नंबर में दो आ गया और दो नंबर में तीन आ गया। इस तरह अगर तीन नंबर में हम देखें तो उनतालीस है तो तीन नंबर में तीन और अगले खाने में नौ हमने इस वर्ग में लिख दिया। इस तरह अगला जो है चार नंबर है, जैसे मैं चार नंबर आपको बता देता हूँ तो यहाँ पर चार नंबर में एक सौ चौदह है तो बाएं से दाएं ऐसे चलेंगे तो एक सौ चौदह इस तरह लिखा जाएगा चार नंबर से शुरू करके। इस तरह आगे आठ में एक सौ अड़तालीस है तो आठ पर आप देख लीजिए जो आठ है यहाँ पर एक सौ अड़तालीस को इस तरह आपने लिख देना है। इसके बाद आगे अगर हम देखें एक इसके बाएं से दाएं चलते हुए अगर दस नंबर में देखें तो हमारे पास ग्यारह आंसर आ रहा है तो दस का जो है हमने यहाँ पर ग्यारह इस तरह से लिख देना है। इसके बाद जो दूसरा पार्ट है ऊपर से नीचे में सबसे पहले यहाँ पर दो नंबर में इकतीस है तो दो को अगर हम देखें तो दो नंबर हमारे पास ये है तो यहाँ पर नीचे की ओर जाना है तो दो में तीन ऑलरेडी लिखा हुआ है तो हमने एक नीचे लिख दिया। इसके बाद पाँच नंबर में अगर हम देखें तो एक सौ अठारह है तो पाँच नंबर को अगर आप देखोगे तो पाँच नंबर यहाँ से शुरू हो रहा है तो एक सौ अठारह जो है ऊपर से नीचे की ओर इस तरह आना है। इस तरह जो प्यारे बच्चों शेष हैं, छः नंबर पर इक्यावन है तो छः नंबर से नीचे की ओर ये इक्यावन भर दिया। इस तरह सात पर जो हमारा उत्तर है एक सौ इकतालीस है तो सात पर हमने यहाँ से ऊपर से नीचे की ओर ये एक सौ इकतालीस भर दिया। इस तरह अगला जो लास्ट है दस, नौ नंबर में बयालीस उत्तर है, तो नौ नंबर में जो बयालीस है हमने इस तरह ऊपर से नीचे भर दिया है। तो इस तरह इसको आपने पूरा करना है। आगे लिखा हुआ है दी गई पहेली में एक से नौ तक संख्या इस प्रकार भरनी है कि दी गई संख्याएँ ऑपरेशन करने से पर पहेली की आखिरी पंक्ति में कॉलम में दिया हल आ जाए, परंतु कोई भी संख्या दोबारा ना हो। तो यहाँ पर जैसे पहले हमने सोलह उत्तर लेके आना है, तो मैंने यहाँ पर पाँच और दो बार दिया, पाँच दूनी दस और छः जोड़ दिया तो ये सोलह आ गया। इस तरह यहाँ पर नीचे चौदह लेके आना है, तो अब यहाँ पर छः लिखा हुआ है तो मैंने एक के साथ इसको गुना किया, छः एकम छः और आठ और लगा दिया तो ये चौदह आ गया। अब यहाँ पर मैंने पाँच लेके आना है तो दो मैंने ऊपर पहले लिख दिया था, तो यहाँ पर मैंने नौ को तीन के साथ डिवाइड और कर दिया। नौ को तीन के साथ डिवाइड करेंगे, तीन और ऊपर दो है तो इनको जोड़ेंगे तो पाँच आ जाएगा। इस तरह जो अगला है, ये पहले पाँच मैंने लिखा था ऊपर, तो यहाँ पर आठ बनाना तो पाँच में सात जोड़ दिया, सात पाँच बारह और माइनस चार कर दिया तो ये आठ आ गया। तो इस तरह भी मैंने ध्यान रखा कि इनका जो आंसर है तीन आना चाहिए। जैसे यहाँ एक लिखा था तो यहाँ नौ और नौ और एक दस हो गए तो सात माइनस करके ये भी इस तरह भी उत्तर बराबर आना चाहिए। जैसे अगला है आठ माइनस तीन प्लस चार, आठ और चार को जोड़ेंगे बारह और तीन को माइनस करेंगे तो नौ। आपने इस तरह अपनी ओर से भी प्यारे बच्चों कोई और संख्याएँ भरकर इस वर्ग पहेली को, इस सारणी को पंक्त द्वारा से सॉल्व कर सकते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों मित्रों में शेयर भी जरूर करें। तो आगे यहाँ पर दस नंबर में लिखा हुआ है पूर्ण संख्याओं के बारे में कुछ बातें नीचे लिखी हैं, वे किस गुण के आधार पर सही हैं। तो जैसे पाँच प्लस सात और सात प्लस पाँच, तो दोनों का योग बराबर आएगा, तो ये योग क्रम विनिमय है, इसमें सिर्फ क्रम बदला गया है। यहाँ पर एक सौ एक प्लस सात सौ तैंतीस एक पूर्ण संख्या है, तो अगर हम इनको दोनों को जोड़ेंगे प्यारे बच्चों तो ये एक हज़ार सात सौ चौंतीस आ जाएगा। तो यह एक पूर्ण संख्या है एक हज़ार सात सौ चौंतीस, तो इसे हम समृद्ध की प्रॉपर्टी कहेंगे। इसके बाद अगला है तीन प्लस पाँच प्लस सात, फिर हमने जो है पाँच, तीन और पाँच को उल्टा दिया, पाँच प्लस तीन कर दिया प्लस तीन सात, तो यह सहचर्य का या क्रम विनिमय भी आप लिख सकते हैं, सहचर्य या क्रम विनिमय का गुण है। इसके बाद अगला है आठ प्लस पाँच प्लस दो, तो पहले आठ प्लस पाँच ब्रैकेट में था, फिर अगली में पाँच प्लस दो हो गया, तो इसको सहचर्य गुणधर्म कहते हैं। इसके बाद अगला है दस प्लस पाँच ब्रैकेट में दस प्लस तीन, तो इसमें भी दस को पहले ले आए और पाँच को बाद में ले गए, तो ये क्रम विनिमय है। यहाँ पर भी आपने इसको क्रम विनिमय लिख देना है, ये क्रम चेंज किया गया था जो तीन नंबर है। उसके बाद आगे है क्या पाँच सौ चौंतीस निम्न संख्या से विभाज्य है, दो तीन चार पाँच छः आठ नौ दस, तो इनको हमने बारी बारी से यहाँ पर लिख कर देखना है। दो के लिए आपको नियम पता है कि जो इकाई का अंक होता है वो शून्य दो चार छः आठ हो, यानी दो से डिवाइड हो तो ये दो से डिवाइड होगा, इकाई का अंक सम है। तीन के लिए योग करेंगे पाँच तीन आठ और चार बारह, तो योग बारह आ रहा है, बारह भी तीन के टेबल में विभाज्य है, तो हमने लिख दिया योग तीन से।
विभाज्य है। चार के लिए अंतिम दो अक्षर अंक जो होते हैं, चौंतीस को अगर हम चार से डिवाइड करेंगे तो ये पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा, तो इसलिए यहाँ पर लिख दिया इकाई व दहाई का अंक चार से विभाज्य नहीं है। और पाँच के लिए प्यारे बच्चों आप जानते हो अंतिम अंक जीरो या पाँच होना चाहिए, जो यहाँ पर नहीं है, तो मैंने लिख दिया इकाई का अंक जीरो या पाँच नहीं है। इसके बाद जो छः नंबर का नियम है, वो जो दो अगर तीन पर डिवाइड हो रही हैं तो छः पर भी होंगी, तो हमने लिख दिया दो और तीन से विभाज्य है। इसके बाद जो आठ का नियम है, आठ का नियम अगर संख्या के जो तीन अंक होते हैं, अंतिम तीन अंक, तो इसमें तीन ही अगर आठ से विभाज्य हो जाए तो हम हाँ लिख देंगे, पर ये विभाज्य नहीं होती, इसलिए क्रॉस लगा दिया, तो ये आठ से विभाज्य नहीं है। नौ से तीन वाला नियम है, अगर योग विभाज्य हो जाए तो हाँ, नहीं तो नहीं। इनका योग पाँच तीन आठ चार बारह बनता है, जो नौ के टेबल में नहीं आता, तो इसलिए मैंने लिख दिया योग नौ से विभाज्य नहीं है। दस के लिए आपको नियम पता है भी इकाई का अंक शून्य होना चाहिए, जो इसका पाँच सौ चौंतीस का नहीं है, तो हमने लिख देना इकाई का अंक शून्य नहीं है। तो इस तरह आपने प्यारे बच्चों इस सारणी को पूरा करना है। आपसे फिर एक बार रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों मित्रों में शेयर भी जरूर करें। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो का से पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री जो है इस चैनल पर उपलब्ध है। Thank you very much.